नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Newastrotips. इस चैनल के माध्यम से हम आपको जानकारी देते आ रहे हैं जैम्स, न्यूमरोलॉजी और एस्ट्रोलॉजी की। अभी तक आपने हमारे चैनल को बहुत प्यार, स्नेह और ब्लेसिंग दिया, उसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो एक विनती करना चाहूँगा कि इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, because यही एक माध्यम है मेरे पास जो मैं लोगों तक पहुँच सकता हूँ। जितने भी दर्शक आप जैसे जो घर बैठ के देखते आ रहे हैं हमारे वीडियोस को और उसके माध्यम से अपनी प्रॉब्लम्स को दूर कर लेते हैं, तो और भी जो लोग घर बैठे हैं वो भी देख पाएँ, समझ पाएँ इस चीज़ को और ज्ञान का ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग आगे तक बढ़ा पाएँ। तो चलिए आज का हम बिना वक्त गवाए टॉपिक शुरू करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है आपका मोबाइल नंबर जो आप यूज़ करते हैं वो लकी है या अनलकी है? हमने अभी तक नहीं सोचा होगा। मोबाइल नंबर भी आपके साथ लक को अट्रैक्ट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मोबाइल नंबर का या किसी भी नंबर का अंकशास्त्र में एक बहुत बड़ा महत्व है। आज की डेट में हम मोबाइल नंबर यूज़ करते हैं, जनरली 99% लोग जो है मोबाइल नंबर को यूज़ करते हैं। मोबाइल नंबर आपकी लाइफ में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे आपको कुछ भी बाय करना है, कुछ सर्च करना है, कुछ भी आपको काम करना है, आप मोबाइल नंबर का सहारा लेने लग गए हो। एंड्रॉयड मोबाइल सारे के सारे यूज़ करते आ रहे हैं लाइफ के अंदर। और जहाँ तक मेरा मानना है कि मोबाइल इंडस्ट्री को इंडिया में 20 साल हो गए हैं और आज की डेट में इसके बिना सोचना एक अधूरा सा सपना वाली बात हो गई है। लेकिन आपने कभी सोचा जो मोबाइल नंबर हैं वो आपके लिए क्या काम करते हैं? बेसिकली ये आपके लिए एक मैसेंजर का काम करते हैं, एक डाकिया है। पहले चिट्ठी आती थी लोगों के घरों में, अब चिट्ठी नहीं आती, लोग जस्ट आपको कॉल करते हैं, थ्रू मोबाइल ही कर रहे हैं। आ, लोग आपसे आपका आ, नाम पूछते हैं, बट नाम क्यों पूछना चाहते हैं? Basically they are no interested नहीं है वो आपके नाम के अंदर। आपके नाम के साथ वो एक मोबाइल नंबर सेव करना चाहते हैं, जिसे हम बोलते हैं आपका आइडेंटिटी नंबर। आज की डेट में हर एक बंदा एक नंबर से सेव हो रहा है हर एक के मोबाइल के अंदर। अगर मैं कहूँ मेरा जस्ट एक नाम है नरेश और मेरा कोई नंबर नहीं है, तो आपको भी एक अजीब सा लगेगा, ठीक है यार, इस व्यक्ति का मैं नाम सेव करके क्या करूँगा अगर इसके पास कोई कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। यानी एक आइडेंटिटी नंबर अगर नहीं है तो आपको सर्च ही नहीं किया जा सकता। नंबर लग गया अब लाइफ में हर एक जगह पर, कहीं पर भी आप जाते हैं आपको नंबर से आइडेंटिफिकेशन मिलने लगी है।
अब जो मोबाइल नंबर आप यूज़ करते आ रहे हैं, अगर वो आपका बिज़नेस मोबाइल नंबर है, बिज़नेस मोबाइल नंबर कौन सा होता है? लाइक आपने तीन चार मोबाइल नंबर घर पे आप यूज़ करते हैं फैमिली के अंदर, लेकिन उसमें से एक नंबर आप अपने बिज़नेस के लिए यूज़ करते हो, मोबाइल में और भी नंबर हो सकते हैं, लेकिन जो बिज़नेस मोबाइल नंबर है उस पर आपको सारी कॉल्स आती है। अगर वो आपका बिज़नेस मोबाइल नंबर है, यकीन मानिए फिर उसकी इम्पोर्टेंस बहुत बढ़ जाती है। क्यों? आपको सारी चीज़ें जो लोग कॉन्टैक्ट कर रहे हैं वो उस बिज़नेस मोबाइल नंबर पे कर रहे हैं, यानी आपको हर एक खबर उस मोबाइल नंबर के थ्रू ही आनी है। अब अगर वो मोबाइल नंबर आपके पास एक ऐसी Frequency का नंबर आपने ले लिया जो आपकी लक के साथ नहीं फेवर्स करता, तो यकीन मानिए आपको आने वाले टाइम पे वो सारी न्यूज़ नहीं आएंगी जो आप अपने आप से एक उम्मीद करते हो कि यार मेरे को ऐसी ऐसी न्यूज़ क्यों नहीं आती है, मेरे को Good News कम आती है। मोबाइल नंबर अच्छा होना भी इसी चीज़ की एक इंडिकेशन है। अगर आप एक अच्छा मोबाइल नंबर यूज़ कर रहे हैं आपको बहुत सारे फेवर्स न्यूज़ मिलने लग जाएंगे। गलत मोबाइल नंबर है, ठीक है काम करेगा, बट इतने फेवर्स नहीं आ रहे होंगे लाइफ के अंदर। ये बेसिकली एक मैसेंजर का काम कर गया है ना, डाकिया हो गया। पहले ज़माने में लोग डाकिए आते थे तो खबरें देते थे। अब ये देखो कि अगर आपके पास डाकिया ही गलत है, अगर डाकिया गलत है तो गलत खबरें देगा, अगर डाकिया सही है तो सही खबरें देगा। होता क्या जनरली आज के डेट में अगर आप देखो, नोटिस करो, बड़े बड़े ब्रांड्स जैसे कह दो जोमेटो हो गया, स्विगी हो गया या अमेजोन हो गया, ये लोग भी एक सीरीज़ को फॉलो करते हैं, है ना। एक सीरीज़ को ये जनरली क्या है, न्यूमेरोलॉजी से उस चीज़ को मतलब निकलवाते हैं और अपने ब्रांड को तब जाके प्रमोट करते हैं। अगर बड़े बड़े ब्रांड्स नंबरों के गेम को समझते हैं, इस अंकशास्त्र को समझते हैं, तो एक आम बंदे को भी उस चीज़ की ज़रूरत है। अगर उन्हें देखो पैसे कमाने की ज़रूरत है तो ज़रूरत आपको भी है, इस चीज़ को आप भी समझते हो। तो क्यों ना लाइफ के अंदर थोड़ी सी changes करके जो पॉसिबल है, अगर आप भी अपने लक को अट्रैक्ट कर सकते हैं तो बेटर है changes कर देनी चाहिए। चलिए बात करते हैं कैसे निकालते हैं लकी नंबर। लकी नंबर निकालने के लिए आपको उसका कंट्री का कोड अलग करना होता है। लाइक अगर मैं बात करूं कि जैसे इंडिया के लिए प्लस नाइन वन की सीरीज हम फॉलो करते आए हैं, ऑस्ट्रेलिया के लिए अलग कंट्री कोड होता है, अपना कनाडा के लिए अलग कंट्री कोड है। आपने कंट्री कोड को नहीं काउंट करना, कंट्री कोड को साइड कर दीजिए, उसके बाद के जो नंबर है वो आपका मोबाइल नंबर होता है, जिसे हम इंडिया में अगर हम बात करें तो ten digit your mobile number.
एक एग्जांपल ले लेते हैं आपको ज़्यादा बेटर वे में समझाने के लिए। एक मोबाइल नंबर लेते हैं जिसका सीरीज़ है nine eight double five seven two eight two eight six. इस सीरीज़ को आप टोटल को सबको प्लस कर लीजिए, nine eight double five seven two eight two eight six. जब आप टोटल करोगे तो इसका नंबर आएगा सिक्स जीरो। अब आप सिक्स जीरो को भी प्लस कर लीजिए, जीरो की वैल्यू कुछ नहीं होती, what comes out six. तो ये है आपका मूल नंबर उस मोबाइल नंबर का, और छः नंबर की Frequency ही आपके साथ मैच कर रही है। ठीक है, अगर किसी मोबाइल का जो टोटल आप कर रहे हैं, लेट से उसका टोटल आया 54, अब 54 में हम 55 और 4 को प्लस कर देंगे तो मूल नंबर कितना आएगा 9। तो ऐसे ही आप अपने टेन डिजिट मोबाइल नंबर को प्लस कर लीजिए, उसका जो टोटल आएगा वो आपका हो गया मूल नंबर। अब क्या करना है इस मूल नंबर का, बेसिकली अंकशास्त्र के अंदर कुछ नंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ नंबर फेवर्स नहीं करते लाइफ के अंदर, भले ही वो जितनी मर्जी अच्छी सीरीज हो, Frequency नहीं मैच करेगी तो आपको नहीं Good News आएगी। अगर मैं मोटा मोटा आपको समझाना चाहूँ तो एक तीन पाँच छः याद कर लीजिए, एक तीन पाँच छः, ये चार मोबाइल की जो सीरीज़ है इनसे बाहर नहीं कोई मोबाइल नंबर होना चाहिए। इसके पीछे एक तर्क है, वो क्या तर्क है, जब आप अगर किसी भी मोबाइल नंबर का टोटल एक आता है तो वो होता है आ, हम सूर्य के साथ इंडिकेट करते हैं उसको, उसका मतलब हो गया सूर्य राजा के समान मोबाइल नंबर आप ले सकते हो। अगर हम दो नंबर की बात करते हैं, दो नंबर होता है आपका चंद्रमा का, जिसे हम बोलते हैं चंद्रमा पंद्रह दिन कृष्ण पक्ष में रहता है और पंद्रह दिन शुक्ल पक्ष के होता है, मतलब पंद्रह दिन चढ़ता हुआ चंद्रमा और पंद्रह दिन उतरता हुआ चंद्रमा। तो बिजनेस की स्थिति भी आपकी ऐसी रहेगी, पंद्रह दिन ऊपर और पंद्रह दिन नीचे, नहीं लेना चाहिए। तीसरे नंबर की बात करते हैं, तीन नंबर हम इंडिकेट करते हैं जुपिटर के साथ, ज्ञान का देवता माना जाता है गुरुदेव को, आपको नंबर लेना चाहिए। चार नंबर कभी नहीं लेना चाहिए, चार नंबर इंडिकेट होता है राहु के साथ, एक असमंजस की स्थिति पैदा करता है, आपको डिसीजन लेने में परेशानी होएगी, डिसीजन नहीं ले पाएंगे, टाइमली नहीं सही डिसीजन होंगे, नहीं लेना चाहिए। पांचवा नंबर इंडिकेट करता है आपका बुध को, बुध का मतलब हो कि एक बैलेंस की स्थिति तैयार करता है लाइफ के अंदर, हर एक चीज़ आप सोच समझ के डिसीजन ले पाएंगे, ज़रूर लेना चाहिए। छः नंबर की अगर मैं बात करता हूँ, छः नंबर आपका इंडिकेट करता है अपना शुक्र को। शुक्र आ, मतलब क्या दो कि धन दौलत संपदा उसके मालिक है, ज़रूर लेना चाहिए। सात नंबर हम जो इंडिकेट करते हैं केतु के साथ, केतु का सर नहीं है, धड़ी धड़ है, क्रॉलिंग वाली पोजीशन आएगी, आपका काम चलेगा बट उस स्पीड से नहीं चलेगा, बहुत स्लो मोशन में हो जाता है काम की जो स्पीड होती है। आठ नंबर सॉरी, जो सात नंबर की मैं बात कर रहा था, सात नंबर भी नहीं लेना चाहिए। अगर मैं आठ नंबर की बात करता हूँ, आठ नंबर नहीं लेना चाहिए, शनि का नंबर है, ठीक है। और शनिश्चर नाम जब हम बात करते हैं, शनि शनि आपकी कैरियर में प्रोग्रेस होएगी। आठ नंबर का अगर किसी भी मोबाइल का टोटल आ रहा है, नहीं लेना चाहिए। नौ नंबर की अगर हम बात करें, नौ नंबर होता है आपका मंगलदेव का, बल और शक्ति तो मिलेगी बट एक उग्रता लाइफ के अंदर आ जाएगी, क्रोध जल्दी आएगा जो मोबाइल के माध्यम से भी लोगों तक पहुंचेगा। ये थी एक से लेके नौ अंकों की इम्पोर्टेंस, मतलब क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए। तो जनरली बात करूं, आप कोई भी मोबाइल नंबर लेने जा रहे हैं, पाँच मिनट लगा के एक बार उसका टोटल ज़रूर करिएगा। अगर उसका टोटल एक तीन पाँच छः आ रहा है, भूल जाइए अपने मूलांक और भाग्यांक को। अगर हम केवल मोबाइल की बात करें तो आपको एक तीन पाँच छः में से ही कोई नंबर सेलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो मैं फिर वही कहूँगा कि मतलब अगर देखो लाइफ में कुछ changes करके अगर आपके साथ कुछ अच्छा हो सकता है तो changes कर लेनी बेहतर है, कर भी लेनी चाहिए लाइफ के अंदर, ठीक है। तो आज के टॉपिक के अंदर हमने मोबाइल नंबर को डिस्कस किया। अगले टॉपिक के अंदर हम लेके आने वाले हैं आपका बाइक नंबर कैसा होना चाहिए या आपका गाड़ी का नंबर कैसा होना चाहिए। बने रहिए हमारे साथ। आने वाले सीरीज़ के अंदर हम बहुत कुछ ऐसी सी जानकारी लेके आने वाले हैं जो आपकी लाइफ को बदल के रख देगी। इसी के साथ ही जुड़े रहिए हमारे साथ। जाने से पहले एक बार चैनल्स को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।